नमस्कार, News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। आज बात करेंगे हम Congress में मची भगदड़ की। एमपी में Congress को लोकसभा चुनाव से पहले लगा है बड़ा झटका। लोकसभा के रण से पहले आखिर क्यों मची है Congress में भगदड़? मध्य प्रदेश की महाडिबेट आज इसी पर।
कभी भी सेना के शौर्य पर प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाया जाता।
एक पार्टी में जो मिल सकता है सर्वश्रेष्ठ मिला था।
राख के ढेर पर न शोले हैं न अंगारे। कुछ तो बात होगी कि हम बेवफा हो गए।
लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कभी भी हो सकता है, लेकिन इससे पहले Congress को एमपी में लगा है बड़ा झटका। Congress के दिग्गज नेता समेत कई बड़े नेताओं ने पार्टी को कह दिया बाय बाय। ये सब नेता BJP में शामिल हो गए हैं। जिस वक्त संगठन को मजबूत करना है उसी समय Congress में भगदड़ मची है। हाल ही में राहुल गांधी न्याय यात्रा लेकर मध्य प्रदेश पहुंचे थे। अब राहुल गांधी की यात्रा राजस्थान में है और एमपी में Congress को झटके पर झटके लग रहे हैं। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने Congress पर तंज कसा है। अब तो आलम यह है कि आगे आगे राहुल गांधी जा रहे हैं और पीछे से Congress साफ हो रही है।
हो ही रहा है ना Congress आगे आगे राहुल जा रहा है, पीछे पीछे Congress साफ हो रही है। हो ही रहा है ना Congress आगे आगे राहुल जा रहा है, पीछे पीछे Congress साफ हो रही है।
एमपी में जब से Congress के संगठन में बदलाव हुआ है तब से Congress में टूट का दौर जारी है। जीतू पटवारी के कमान संभालने के बाद रिकॉर्ड कांग्रेसी नेताओं ने पार्टी छोड़ी है। पार्टी के दिग्गज नेता युवा नेतृत्व पर ज्यादा भरोसा जताने से नाराज बताए जा रहे हैं। हाल ही में कमलनाथ भी नाराज हो गए थे, लेकिन उन्हें मना लिया गया। ऐसे कई नेता हैं जो नाराज हैं। उधर जीतू पटवारी का कहना है कि सुरेश पचौरी को पूरा मान सम्मान दिया गया।
में जो मिल सकता है सर्वश्रेष्ठ मिला था, सर्वश्रेष्ठ। चार बार लगातार राज्यसभा, दस साल केंद्रीय मंत्री, पीसीसी का एक चुनाव उनके नेतृत्व में, और भी कई कमेटियों ने नहीं बताया उनके इस्तीफे में। तो मैं मानता हूं ऐसे में वो गए, फिर भी गए, इन्होंने सोच समझ के निर्णय लिया। क्यों लिया, क्या लिया, मैं इसमें नहीं जाना चाहता।
तो मान सम्मान दिया तो क्यों बड़े नेता पार्टी छोड़ रहे हैं? Congress का जहाज क्यों डूब रहा है? BJP का कुनबा क्यों बढ़ रहा है? CM doctor Mohan Yadav UP Bihar के बाद अब हरियाणा में मोर्चा संभाल रहे हैं। हरियाणा में सीएम डॉक्टर मोहन ने कार्यकर्ताओं को दिया है जीत का मंत्र। कुल मिलाकर BJP पूरी तरह एक्टिव और मजबूत और कुनबा बढ़ाती हुई दिख रही है। सवाल Congress को लेकर है, आखिर Congress में चल क्या रहा है? महाडिबेट के सवाल क्या है देख लेते हैं। पहला सवाल है, Congress में मची भगदड़, कैसे जीतेंगे 24 का रण? आप भले ही आलू समोसा कचौड़ी बता रहे हो, लेकिन जीतेंगे कैसे, ये बड़ा सवाल है।
दूसरा सवाल है, दिग्गजों से किनारा क्या Congress में टूट की वजह बना है कि दिग्गजों से किनारा जो किया जा रहा है उसी की वजह से Congress में टूट मची है? तीसरा सवाल है, जीतू पटवारी का नेतृत्व क्या रास नहीं आ रहा है? ये तीन सवाल हैं जिन पर Madhya Pradesh की महाडिबेट आज इर्द गिर्द इन सवालों के रहेगी। हमारे साथ एक खास गेस्ट पैनल जुड़ चुका है, उनका परिचय मैं आपसे करवा देती हूं। हमारे साथ जुड़ गए हैं Congress के नेता अभिनव बरोलिया हैं, डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अजय सिंह यादव जी हैं, BJP नेता हैं, वो भी जुड़ गए हैं। और साथ ही मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं बतौर राजनीतिक विश्लेषक आलोक वत्स जी, आप सभी का ही स्वागत है। और अभिनव बरोलिया जी, पहला सवाल आपसे, राहुल गांधी आगे आगे जा रहे हैं और पीछे पीछे कांग्रेसी छटते जा रहे हैं, फिल्टर हो रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है?
देखिए, अपना अपना सोचना है। मुझे ऐसा लगता है कि राहुल गांधी जी की जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकली है Madhya Pradesh में, उसको जनता का जो अपार समर्थन मिला है, लाखों लोग, युवा, किसान, कर्मचारी, महिलाएं, सभी ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है, हिस्सा लिया है। ये आपने भी देखा होगा, शायद नहीं देखा हो तो शायद आप देखिएगा, और जितनी भी यहाँ की जनता है उसने भी देखा था। तो यहाँ पे इन सब चीज़ों का कोई असर नहीं पड़ता है। रही बात आदरणीय सुरेश पचौरी जी की, जो हमारे नेता रहे, अब चले गए हैं वो, उनको पार्टी ने क्या क्या दिया है वो भी उन्होंने लेटर में लिखा है, अपने रेजिग्नेशन लेटर में लिखा है कि सन पिचासी से लेके और आज तक उनको कितने पद दिए गए और कितनी कितने कितनी बार वो मंत्री रहे, कितनी बार सांसद रहे। तो ये उनका अपना निजी जो उनको, जो भी उनको दुख रहा होगा, जो भी उनको परेशानी रही होगी, वो उस कारण से गए होंगे, और जो भी उनको तनाव रहा होगा, जो भी दबाव रहा होगा, तो इस दबाव के ऊपर मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहूंगा। लेकिन आज जिस तरीके से आग लगी है वल्लभ भवन में, वो बहुत बड़ा मैटर था। उस आग में जो फाइलें जली हैं, भ्रष्टाचार प्रदेश जो बन गया है ये, वो बहुत बड़ा मैटर था। लेकिन सुरेश पचौरी जी जैसे बहुत सारे नेता जो एक समय जो आउटडेटेड हो जाते हैं, वो नेता अब जा रहे हैं और नया यंग फेस आप देखेंगे, यूथ लगातार जुड़ता जा रहा है। तो इन सब चीजों से घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है।
संजय शुक्ला क्या थे? संजय शुक्ला को तो इंदौर में Congress अपना भविष्य के तौर पर देख रही थी, वो क्या यूथ नहीं थे?
कई लोगों, मैं बता रहा हूं ना आपको, कई लोगों को लड़ाया गया। संजय शुक्ला हो, चाहे विशाल पटेल हो, चाहे सतपाल पलिया हो, तीनों चुनाव हार गए थे। अब उनको यहां पे किसका डर था? ईडी का डर था, सीबीआई का डर था, या खुद के आगे के भविष्य का डर था कि हम कैसे बचेंगे, क्या होगा। देखिए, अर्थ जो होता है, अर्थ, अर्थ का मतलब आप समझते होंगे, अर्थ ना जाए, अर्थ को कैसे बचाया जाए, वो एक बहुत बड़ी समस्या है बड़े लोगों की।
जी।
तो ये दिक्कत होगी, और जिसको नहीं है वो है, जो नहीं डरता है।
हाँ।
राहुल जी ने पहले ही बोला है कि जो डरेगा वो जाएगा और जो नहीं डरेगा वो पार्टी में रहेगा। सारी चीजें सामने हैं और राहुल जी के साथ पूरे लोग बराबरी से चल रहे हैं, जो नहीं डर रहे हैं।
ठीक है, हम्म ठीक है। अजय सिंह जी, जो आग लगी बार बार लग जाती है, बार बार फाइलें जल जाती हैं, Congress का कहना है कि उनकी चिंता मत कीजिए, आप वल्लभ भवन की चिंता कर लीजिए।
देखिए अपर्णा जी, जिस तरह से आज Madhya Pradesh की राजधानी में आग की बात है तो मुख्यमंत्री जी ने तत्काल जांच के आदेश दिए हैं और इस मामले में जांच के बाद निष्कर्ष भी सामने आ जाएगा, जिम्मेदारों पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जो बड़ी आग लगी है Congress पार्टी में, उससे Congress पार्टी कब तक मुंह मोड़ती रहेगी? Congress पार्टी को ये समझना पड़ेगा कि ये विचारधारा की लड़ाई है। ये Congress पार्टी महात्मा गांधी, सरदार पटेल और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की Congress पार्टी नहीं रह गई है, ये उन सिद्धांतों पे नहीं चल पा रही है। अब ये Congress पार्टी तुष्टीकरण और जिस तरह से धार्मिक भावनाएं आहत करने वाले मुद्दे हैं, देश के विरोध में दुनिया भर में झंडा उठाने वाली, दुनिया भर में देश का सम्मान गिराने वाली पार्टी रह गई है।
अरे तो किसी को तो Congress में रहने देंगे या नहीं देंगे कि सभी कांग्रेसियों को BJP अपने में ज्वाइन करा लेगी?
देखिए देखिए अपर्णा जी, मैंने पहले भी कहा था आपसे कि जो भी व्यक्ति सार्वजनिक क्षेत्र में काम करता है वो जन भावनाओं से बाहर रहकर काम नहीं कर सकता है। हम जैसे लोगों ने और अन्य भी बड़े-बड़े नेताओं ने अपने समर्थकों, अपने प्रशंसकों और अपने साथियों के साथ जब चर्चा करते हैं तो लगातार दबाव रहता है कि ऐसी पार्टी जो जनहित के मुद्दों के खिलाफ चल रही है, जो भगवान राम के खिलाफ चल रही है, ऐसी पार्टी में नहीं रहना चाहिए।
हम्म।
लेकिन एक चीज़ जरूर महत्वपूर्ण है जो पचौरी जी के संदर्भ में जीतू पटवारी ने भी कही और Congress के मेरे साथी भी कह रहे हैं, अगर उन्हें कोई पद मिला तो उन्होंने जिम्मेदारियां निभाई भी। देश में चाहे रक्षा रक्षा राज्य मंत्री रहते हुए पूरे देश में जो उन्होंने काम किए, नाइट हेलीकॉप्टर जैसे विजन वो लेके आए, और जब कार्मिक मंत्रालय था तो सीबीआई का पूरा विभाग उनके पास था और इतने महत्वपूर्ण विभाग निभाने के बाद भी कभी विवादों में नहीं आए।
और उन्होंने कहा भी आज अपने बयान में कि कोई तो वजह रही होगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता है।
पार्लियामेंट में पार्लियामेंट में बिल्कुल सही बात है। तो पार्लियामेंट में भी उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, सबसे ज्यादा सवाल उठाने का ट्रैक रिकॉर्ड पचौरी जी का रहा है।
ठीक है <clears throat> आलोक वत्स जी,
तो Congress पार्टी ऐसे नेताओं को खोती जा रही है और इसमें अपनी शाबाशी मान रही है, ये दिवालियापन है।
ठीक है अजय जी आगे बढ़ूंगी मैं। धनंजय प्रताप सिंह जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। आ, स्वागत है धनंजय जी आपका भी। आलोक जी, मेरा सवाल ये है कि Congress मुक्त भारत की बात कही गई थी BJP की ओर से, तो Congress युक्त BJP हो रही है। ये जो Congress छोड़कर BJP में शामिल हो रहे हैं, ये अपॉर्चुनिटिस्ट हैं, अपने लिए मौका ढूंढ रहे हैं, BJP अपना फायदा देख रही है, त्वरित फायदा देख रही है।
देखिए अपर्णा जी, अभी के स्थिति में जो भी ज्वाइन कर रहे हैं उनको मैं अपॉर्चुनिस्ट नहीं कहूँगा, उनको मैं देशभक्त कहूँगा। वो समझ गए हैं कि पार्टी किसके कि देश किसके हाथ में सुरक्षित है, देश किसके हाथ में आगे बढ़ रहा है, देश किसके हाथ में जनता का भला कर रहा है, और उनको लगता है कि अब जहाँ हैं वहाँ पर कुछ बचा नहीं है।
हम्म।
क्योंकि अपॉर्चुनिस्ट इसलिए नहीं कहूँगा कि अब वो आएंगे तो उनको मिलेगा क्या, और इतने तादाद में आ रहे हैं, सबको तो कुछ संभव है नहीं कि मिलना।
हम्म हम्म।
तो ये लोग अब राष्ट्रभक्ति के कारण पार्टी में शामिल हो रहे हैं। इनको लग रहा है कि BJP की जो नीति है वो सर्वोपरि है और वो देश हित में है, विश्व में डंका बजा के आगे बढ़ रही है। तो हमको भी इसमें योगदान देना चाहिए कि एक सशक्त भारत, एक सोने की चिड़िया का भारत जो सपना नरेंद्र मोदी जी ने देखा है, एक सनातन धर्म का उगता हुआ सूरज, वो सारी चीज़ें अब इनको यहाँ नज़र आ रही हैं। तो इनको लगता है जहाँ ये हैं वहाँ पर स्थिति ठीक नहीं है और जिस तरीके की कवायद राहुल गांधी के नेतृत्व में Congress कर रही है, तो मुझे एक डायलॉग याद आ रहा है कि Italy was burning, Rome was burning and Nero was fiddling.
हम्म।
Rome जल रहा था और वो बंसी बजा रहा था। तो ये अभी बैठ के इनको दिल्ली में सारी चीज़ों, सारी कवायद करनी चाहिए। तो ये एक न्याय यात्रा निकालने में जुटे हुए हैं और जहाँ जहाँ से न्याय यात्रा निकल रही है, या इनके न्याय यात्रा निकलने के पूर्व या इनके न्याय यात्रा के बाद, वहाँ का कोई ना कोई बड़ा विकेट धराशायी हो जाता है। तो ऐसे लगता है कि Congress इनको सलामी दे रही है कि चलो हम तुम सनम गए तो ये भी कुनबा डुबाते चले गए।
हम्म।
तो इस तरीके का जो व्यवहार हो रहा है, Congress अब मुझे लगता है 2024 के बाद अतिशयोक्त नहीं होगी कि ये एक छत्र पार्टी बन के रह जाएगी।
ठीक है। डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा, सुना होगा आपने सुरेश पचौरी को भी आज जब वो BJP ज्वाइन कर रहे थे तो उन्होंने सेना के शौर्य पर कोई सवाल नहीं उठाता था, राम मंदिर की बात, उन्होंने तमाम उन मुद्दों को गिनवाया है जो सीधे सीधे कहीं ना कहीं राहुल गांधी के बयान से जुड़े हुए थे।
देखिए अपर्णा जी, निसंदेह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो लीडरशिप है उसमें ना केवल सुरेश पचौरी जैसे लोग बल्कि उनसे भी बड़े इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के बड़े नाम भारतीय जनता पार्टी की तरफ Congress या अन्य राजनीतिक दलों से जा रहे हैं।
हम्म।
केवल Madhya Pradesh में ही लगभग साढ़े चार हजार लीडर लास्ट टू और थ्री मंथ्स में भारतीय जनता पार्टी की तरफ गए हैं, ज्वाइन किया है। लेकिन एक सवाल बड़ा आता है, नो डाउट नेशनलिज्म और हिंदुत्व, ये दो पर सेंट्रल लीडरशिप बहुत अच्छा काम कर रही है, मैं भी इसको मानता हूं। लेकिन सुरेश पचौरी अपने जीवन में छात्र राजनीति से आए, मैं बहुत करीब रहा हूं उनके, उन्होंने आज तक Congress के लिए एक भी सीट निकाल के नहीं देखी, यानी कि वो आज तक कोई ना Lok Sabha का ना विधानसभा का चुनाव जीते।
हम्म।
ऐसे में Congress के जो उन पर एहसान है, वाकई चार बार राज्यसभा में जाना, दो बार यूनियन मिनिस्टर बनाना, पीसीसी चीफ रहना, कई और सारे पद उनको रहे हैं, लेकिन इस 71 की एज में उनको क्या लगा कि वो पार्टी छोड़कर चले गए?
ये तो तय है कि ये भी माना जा रहा था कि Congress में अब जो नई Congress आई है उसमें उनके लिए कोई स्थान मिलने वाला नहीं है।
हम्म।
अगर वो इतने ही बड़े लीडर होते तो कभी एक बार तो चुनाव जीत के दिखाते। वो तो नरेंद्र मोदी की नैया है कि अगर उनको कहीं टिकट दे दिया तो वो चुनाव लड़के जीत भी जाएंगे, क्योंकि नरेंद्र मोदी की ऐसी हवा है जिस हवा में कई लोग अपने जीवन को तो बना ही रहे हैं, साथ ही वो मिशन जो नरेंद्र मोदी भारत को एक ऊंचाई तक ले जा रहे हैं उसमें वो अपनी आहुति देने के लिए आ रहे हैं।
हम्म।
लेकिन Madhya Pradesh की जो पॉलिटिक्स है उसमें कहीं ना कहीं फैक्शनिज्म आज भी देखने को मिलता है।
हाँ।
अगर पुराने लोगों को इंपॉर्टेंस मिलता रहे, उनकी सिग्निफिकेंस को समझता जाता रहे Congress, तो शायद ऐसे दिन देखने को ना मिले।
लेकिन अगर पुराने लोगों की ही ईगो सेटिस्फाई करते रहेंगे तो जो नई ब्रिगेड खड़ी करने की बात कही जा रही है फिर वो खड़ी कैसे होगी? ठीक है धनंजय जी, मैं आपके पास आऊंगी सर। पहला सवाल तो मेरा यही रहेगा कि Congress में जो भगदड़ मची हुई है उसे आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या वाकई सुरेश पचौरी जैसे लोग जब जाते हैं तो भार पार्टी से कम होता है या पार्टी के जनाधार पर जो बचा हुआ जनाधार है उस पर असर पड़ता है? दूसरा सवाल ये है कि वाकई राहुल गांधी का ये एटीट्यूड कि जिसको जाना है ऐसे वक्त में जो डर कर जाएगा वो जाए, रास्ते खोल दिए हैं और इससे Congress के भविष्य के लिए एक संकेत मिल रहा है, बड़ा संकेत, किस तरह से देख रहे हैं आप इसे?
देखो अपर्णा, इसमें आपने दो सवाल किया है। पहला आपने कहा जनाधार का, तो मुझे ऐसा लगता है कि <clears throat> ये सब जो चुनाव का टाइम होता है और इसमें जो आया राम गया राम टाइप के नेता होते हैं, इससे जनाधार पे किसी के जनाधार पे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
ना तो भाजपा में आने वालों से पड़ता है, ना Congress छोड़ने वालों से Congress को कोई नुकसान होता है। मुझे ये प्रतीत होता है कि चुनाव के टाइम में एक माहौल बनाया जाता है, माहौल क्रिएट किया जाता है कि देखिए भाजपा के तरफ में चारों ओर से नेता दौड़े चले आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने बाकायदा इसके लिए न्यू ज्वाइनिंग सेल बनाया हुआ है, जो न्यू ज्वाइनिंग सेल तमाम अन्य दलों के बड़े छोटे नेताओं को अपनी ओर आकर्षित करके पार्टी ज्वाइन करा रहे हैं। सुरेश पचौरी भी उसमें एक थे, उनको भाजपा ने ऑफर किया और वो भाजपा में आए।
हम्म।
देखिए जो जिस तरीके वो व्यथित थे और इस कारण भाजपा में आए, तो ये राष्ट्रप्रेम तो पचौरी जी का पहले भी जाग सकता था ना भाजपा, भाजपा में।
हम्म हम्म।
लगा। देखिए सुरेश पचौरी भी अब जो है चुनावी राजनीति के से, मतलब चुनावी राजनीति तो उनको अब करना नहीं है, और जिस तरह से Congress में बड़े नेताओं पर मुझे लगता है चुनाव लड़ने का दबाव था, तो हो सकता है पचौरी जी पे भी दबाव रहा हो। और दूसरा सवाल आप जो आप बोल रही हैं, दूसरा सवाल का जवाब मैं देना चाहता हूं कि देखिए Congress में इस समय जो राहुल गांधी जिस तरीके से Congress को जिस ओर ले जा रहे हैं और ख़ासतौर से बड़े नेताओं को वो जिस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं, कमलनाथ, दिग्विजय सिंह से लेकर के देश के बड़े-बड़े नेताओं के साथ उनका जो व्यवहार है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अब वो 2024 को न छोड़ करके 2029 का लक्ष्य मान के चल रहे हैं कि 2029 में ही हम Congress को चुनाव लड़ने लायक तैयार कर पाएंगे, और तब तक के वो एक नई Congress अपनी खड़ी करना चाह रहे हैं कि नई Congress हो।
उत्साही कार्यकर्ता हों, नई पीढ़ी को उसमें स्थान दिया जाए। इसी दिशा में मुझे लगता है Congress अभी आगे बढ़ रही है।
जी बरोलिया जी, 24 नहीं 29 टारगेट हो सकता है ये, तो आप हालांकि इत्तेफाक नहीं रखेंगे इस बात से, लेकिन रणनीति को लेकर ये बात कही भी जाती रही है, सिर्फ आज ही नहीं हमेशा कही जाती रही है पिछले कुछ समय से। लेकिन सवाल जीतू पटवारी की लीडरशिप को लेकर भी उठ रहे हैं। इतनी टूट Congress के अंदर किसी और के नेतृत्व के समय नहीं देखी गई।
जी बिल्कुल ऐसा नहीं है। जीतू पटवारी जी के सशक्त नेतृत्व और उमंग सिंघार जी का जो नेतृत्व Madhya Pradesh में चल रहा है, उसमें युवाओं का जिस तरीके से जुड़ाव हो रहा है वो आप शायद रिपोर्टिंग नहीं हो, हो पा रही होगी आपके यहाँ, लेकिन हम जो देख रहे हैं पिछले आठ दिन हम भारत जोड़ो यात्रा में मैं खुद रहा हूं, वहां हमने देखा है कि जो जनसैलाब परेशान युवा बेरोजगारों का, परेशान किसानों का, परेशान संविदा कर्मचारियों का, परेशान शिक्षकों का, अतिथि शिक्षक, एक लाख अतिथि शिक्षक हैं जिनको चार महीने से तनख्वाह नहीं मिली है, बेरोजगार युवा, अग्निवीर, तमाम इतने लोग हैं जो परेशान हैं इस सरकार से। तो ये सारी चीजें जो हैं जीतू पटवारी जी के सशक्त नेतृत्व में हो रही हैं। राहुल गांधी जी बढ़ के उनको सपोर्ट कर रहे हैं। अब देखिए यहां पे जिसको तवज्जो दे, जितनी दे सकते हैं जीतू पटवारी जी दे रहे हैं। अगर जीतू पटवारी जी और उमंग सिंघार जी का नेतृत्व सही नहीं लग रहा है किसी को तो वो पार्टी छोड़ के जा रहा है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चुनाव का समय, भारतीय जनता पार्टी के भी पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे जब आए थे, वीरेंद्र रघुवंशी जी आए थे, होशंगाबाद से शर्मा जी आए थे, वो लोग भी इसी तरीके से परेशान होकर आए थे। तो चुनाव के मोड में ये सब होता है, लेकिन Congress पार्टी एक समंदर है, मैं आपको बता रहा हूं, उसमें कई खवैया आए और कई चले गए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एक ऐसी विचारधारा है जिसने आजादी दिलाई है। ये अजय सिंह यादव जी यहाँ बैठे हैं, इनके पिताजी भी इस पार्टी से जुड़े रहे, अजय जी खुद जुड़े रहे हैं सालों से, तो कहीं ना कहीं इनको हर्ट हुआ होगा, जो भी चीज इनके दिल में होगी वो सामने है। अगर ये पार्टी छोड़ के चले गए तो आइए तो welcome, जाइए तो भीड़ कम, इससे ज्यादा कुछ नहीं है।
अभिनव जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। देखिए आप भी युवा नेता हैं, Congress के वफादार सिपाही की तरह बोल रहे हैं, लेकिन आजकल तो ना मुझे एक संशय बना रहता है, डिबेट में आज जो जुड़ रहा है दो दिन बाद वो Congress में रहेगा नहीं, नहीं रहेगा, इसको लेकर भी एक अनसर्टेनिटी रहती है। खैर आपने बहुत ही मजबूती के साथ पक्ष रखा है।
ये ये सवाल आपको अजय यादव जी से पूछना चाहिए, ये सवाल आपको या तो अजय यादव जी को नहीं बैठाना चाहिए, किसी भाजपा के नेता को बैठाना चाहिए।
और रही बात लोग जुड़ रहे हैं, जन समर्थन जुड़ रहा है नहीं जुड़ रहा है, उस उस बात से मैं इत्तेफाक रखूंगी कि देखिए जन सैलाब जुड़ रहा होगा, तस्वीरों में दिखाई दे रहा है लगातार, वो आज की बात नहीं है। राहुल गांधी का कहीं ऐसे भी पहुंचते हैं तो उनके साथ सेल्फी लेने वालों की भीड़ दिखती है, प्रियंका गांधी के साथ दिखती है, लेकिन सवाल तब उठते हैं जब सेल्फी लेने आई भीड़ पोलिंग बूथ पर नहीं पहुंचती और पहुंचती भी तो किसी के नाम के आगे किसी और को वोट कर देती है, उस बात को लेकर सवाल उठते हैं। लेकिन यह अजय जी, जिसको जाना है, चुनाव का मौसम है तो लोगों को जाने की लाइन तो लगी रहती है, लेकिन Congress खड़ी है मजबूती के साथ, यहां बोल रहे हैं बरोलिया जी।
अपर्णा जी वही तो बता रहा हूं आपको, कर्नाटक में तभी चालीस चालीस सीटें जमानत जब्त हुई थी।
देखिए देखिए अपर्णा जी, तथ्यों से मुंह फेरने से बात नहीं बनती है। जीतू पटवारी जी स्वयं इंदौर से आते हैं। इस समय कोई विधायक इंदौर में नहीं है। विधानसभा चुनाव के पहले तीन विधायक थे। जीतू पटवारी चुनाव हार गए, विशाल पटेल और संजय शुक्ला आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। धार से उमंग सिंघार जी आते हैं, तीन बार सांसद रहे, एक बार विधायक रहे। गजेंद्र सिंह राजू खेड़ी आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। तो ये वो तथ्य हैं जिनसे मुंह फेरने से या फिर आप इधर उधर की बातें करने से तथ्य नहीं बदलेंगे। ये सच्चाई है। इस समय Congress पार्टी के पास कोई विजन नहीं बचा है और देश देश चाहता है वो आपको परिणामों में दिख जाएगा।
अजय जी, कार्यकर्ता तो मजबूत है ना, नेता के जाने से कुछ नहीं होता है, कार्यकर्ता जो होता है वही एक नींव होती है और वो दिख रहा है।
उसी तरह से देखिए, अभी अभिनव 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 जी एकदम संयम, अभिनव जी संयम से सुनिए, इस तरह से डिबेट नहीं होती है।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूं आपको, डिबेट तो बहुत अच्छे से सब कर लेते हैं।
दूसरी बात, नरेंद्र मोदी जी का जो विजन है, नरेंद्र मोदी जी ने देश को जो उपलब्धियां दी हैं, चाहे गरीबों को आवास हो, चाहे 80 करोड़ गरीबों को राशन हो, चाहे चाहे दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना हो, ये ऐसी चीजें हैं जिनसे कोई मुंह नहीं मोड़ सकता है।
भोपाल में विधानसभा चुनाव के पहले राख राख है सतपुड़ा में, और आज वल्लभ भवन जल गया। ये है सत्यता, इससे मुंह मोड़ रहे हैं सब।
आज Congress के नेता मुंह मोड़ते हैं धारा तीन सौ तीन सौ सत्तर से, तीन सौ सत्तर से आप मुंह मोड़ते हैं, आप मुंह मोड़ते हो राम मंदिर से।
आप मुंह मोड़ रहे हो, आपके नेता बात नहीं करते बेरोजगारी पर, आपके नेता बात नहीं करते महंगाई पर, आपके नेता बात नहीं करते तनख्वाह नहीं देने पर, आपके नेता बात नहीं करते हैं किसी किसी बात पे तो बात नहीं करते, किसानों की एमएसपी पर बात नहीं करते हो आप, आप किसी चीज पर बात नहीं करते हो, मुंह मोड़ते हो आप लोग।
ये मुद्दा है जनता के लिए, जनता के लिए मुद्दा है राम मंदिर। जनता चाहती है कि प्राण प्रतिष्ठा में जो पार्टी नहीं गई उसको वोट नहीं देना है। ये मुद्दा जनता के बीच में, जनता कहती है जिसने जिसने 370 को हटाया वही पार्टी देश में
आपके नेता सिर्फ एक बात करना आती है आप लोगों को।
ठीक है धनंजय जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप कह रहे हैं कि जनता के मुद्दों से Congress मुंह मोड़ रही है और Congress कह रही है
चलेगी। जनता कहती है जो यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना चाहती है वही पार्टी हमें चाहिए। और आपके पास कोई विजन नहीं है, ये महात्मा गांधी के रास्ते
दस
कि जनता के मुद्दों को
से भटक
साल में विजन जनता ने देख
आप ध्यान ही नहीं दे रहे हैं।
गई है,
ठीक है धनंजय
लिया है, मोदी
भटक गई है ये
जी,
का कोई विजन नहीं है, बिना विजन के हैं मोदी जी।
पार्टी, भटक गई है, भटक गई है, बौखलाहट है।
अगर विजन होता तो सॉल्व
जीतू पटवारी जी का नेतृत्व पूरी
एक मिनट, एक मिनट,
करते जनता की
तरह
बाकी के तीनों मेहमान
प्रॉब्लम,
असफल है।
भी जुड़े हुए हैं।
रोजगार देते,
राहुल गांधी और जीतू पटवारी
ठीक है अभिनव जी, अजय जी,
रोजगार देते, महंगाई कम करते।
Congress पार्टी में ताले लगवा देंगे।
ठीक है धनंजय जी, एक और सवाल जो आज की जी आ, आज की नई ज्वाइनिंग के बाद एक निकलकर भी सामने आया है, जिस तरह से जातिगत जनगणना को लेकर मुद्दे उठा रहे मुद्दा उठा रहे राहुल गांधी और कह रहे हैं कि पूछो जाति क्या है, जाति क्या है, सबसे पूछो, तो क्या ब्राह्मण वर्ग जो है वो छिटक रहा है इस मुद्दे से और इसीलिए उसका Congress से मोह भंग हो रहा है?
क्या बोल रही हैं अपर्णा जी आप? नहीं नहीं अपर्णा जी, मुझे इसमें बिल्कुल कोई लॉजिक नज़र नहीं आता है।
जी।
देखिए, जातिगत गणना का जो मुद्दा है राहुल गांधी आज से नहीं उठा रहे हैं, ये 2023 से इसको उन्होंने मुद्दा बनाया हुआ है।
हम्म।
और जितने राज्यों में चुनाव हुए अभी हाल में, अभी अपन साल डेढ़ साल में देख लें तो वहाँ जातिगत गणना को Congress ने सबसे प्रमुख मुद्दा बनाया था, लेकिन कहीं मुझे लगता है कि उनका ये मुद्दा सफल नहीं हो पाया। अगर सफल होता तो उनकी भाई छत्तीसगढ़ की सरकार नहीं जाती, अगर वो मुद्दा सफल होता तो उनकी राजस्थान सरकार नहीं जाती। दोनों जगह देखिए ओबीसी की संख्या बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये जातिगत जनगणना, जातिगत गणना के कारण कोई एक वर्ग छिटकेगा।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि जैसे अभी सवाल उठा उठ रहा था कि भाई जीतू पटवारी की लीडरशिप के कारण ऐसा हो रहा था। देखिए, जीतू पटवारी की लीडरशिप से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म।
दरअसल ये सवाल लीडरशिप का है, राहुल गांधी की लीडरशिप के कारण ये जो हो रहा है कि भाई हो सकता है बड़े नेताओं को वो तवज्जो नहीं दे पा रहे हो, एक नई पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी के बीच में समन्वय नहीं बन पा रहा हो, मान सम्मान स्वाभिमान,
जनरेशन गैप, जनरेशन गैप। आलोक जी क्या देख रहे हैं आप भी ऐसे ही?
एक बिल्कुल जनरेशन गैप भी एक मुद्दा हो सकता है। तो ये ऐसी कई वजह हो सकती है जिसके कारण लोग पार्टी छोड़ रहे हो। और दूसरी चीज़ देखिए, जो सुरेश पचौरी जैसे वयोवृद्ध नेता जो हैं, ये अब कोई कहीं से टिकट पाने के लिए तो भाजपा में आए नहीं होंगे भाई।
ठीक,
हो सकता है उनको किसी तरह का कोई सम्मान वहां Congress में नहीं मिल रहा होगा, उनको उम्मीद नजर आई होगी कि भाजपा में उनको वो सम्मान मिलेगा, इसीलिए वो भाजपा में आए।
हम्म, ठीक है, ठीक जी। आलोक जी,
देखिए अपर्णा जी, एक चीज तो मान लीजिए कि आज के युग में जो राजनीति हो रही है, इसमें शुचिता का तो अभाव हंड्रेड परसेंट हो गया है।
हम्म।
अब ये कहना बड़े बड़े पॉलिटिकल पंडित के बस की भी बात नहीं है कि कौन किसके साथ मैरिज कर लेगा पॉलिटिकली और किसके साथ डिवोर्स कर लेगा।
हम्म।
प्रिंसिपल का कोई मायने नहीं रह गया है।
हम्म।
पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस है, पॉलिटिक्स ऑफ गेन है और कुछ नहीं है।
हम्म।
और ये एक बहुत लोकतंत्र में ये एक बहुत घटिया,
लेकिन बड़ा सवाल तो यहां पर यही है ना कि कौन पास का फायदा देख रहा है या कौन दूर का नुकसान देख रहा है।
मैंने आपसे कहा ना, पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस हो रहा है, पॉलिटिक्स ऑफ प्रिंसिपल बहुत दूर जा चुका है।
जी, पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस हो गई। बहुत शुक्रिया सभी का इस Madhya Pradesh की महाडिबेट पर जुड़ने के लिए। प्रिंसिपल की तो बात ही नहीं बची है, सवाल बचा है फिलहाल अपने अस्तित्व को बचाने का। Madhya Pradesh की महाडिबेट में आज के लिए इतना ही। खबर लगातार जारी है, आप जुड़े रहिए।